इस पुरू जनुत्रिया आप देख रहें NCIT बाई पुरू आज हम राइस्तान जीके के 200 वन लाइनर कुश्चन लेके आए हैं वीडियो पूरी देखना और हमें बताना कि आपको कितनी कुश्चन के आंसर आते थे तो चलिए कुश्चन स्टार्ट करते हैं पहला कुश्चन है राजस्तान ललित अकादमी कहां इस्तेता है तो इसका आंसर है जैपुर में राइस्तान ललित अकादमी जैपुर में इस्तेता है तो ये भी अगें जैपुर में इस्तेता है राइस्तान हिंदी गरन इस्तेता है नेक्स्ट कुशन है, राहस्तान की थार नगरी किस जिले को कहते हैं? तो राहस्तान की थार नगरी बाडमिर जिले को कहा जाता है। नेक्स्ट है राजस्तान का सुन्दर उद्दान के नाम से किस जले को जाना जाता है तो इसका आंसर है कोलायत बिकानेर सुन्दर उद्दान के नाम से कोलायत बिकानेर को जाना जाता है राजस्तान की स्वर्ण नगरी के नाम से किस जले को जाना जाता है नेक्स्ट कुश्चन है रायस्तान का नवींतम संभाग कौन सा है तो अभी नए संभाग बन चुके हैं इससे पहले क्या था भरतपुर जो था सबसे नवींतम संभाग था लेकिन अभी सीकर पाली और बांस बाणा ये नए संभाग बने है नेक्स्ट कुश्चन है राहिस्तान का राज्य पसू कौन सा है तो राहिस्तान का राज्य पसू जो है वो चिंकारा है नेक्स्ट कुश्चन है राहिस्तान के राज्य पसू चिंकारा का राज्य पसू का दर्जा कम मिला जो अपना राजी पसु है चिंकार उसको राजी पसु का दर्जा कम मिलाता तो उसको राजी पसु का जो दर्जा मिलाता वो 22 मही 1980 को मिलाता अगला कुश्चन है चिंकारे का बैग्यानिक नाम क्या है तो चिंकारे का बैग्यानिक नाम है गजेला गजेला नेक्स्ट कुश्चन है राहिस्तान के किस जिले को हवेलियों का नगर कहा जाता है तो ये इसका आंसर है जैसलमेर तो राहिस्तान के जैसलमेर जिले को हवेलियों का नगर कहा जाता है अगला कुश्चन है राहिस्तान के किस जिले के आकरती धनुस के आकार की है तो इसका आंसर है दोसा रायस्तान के दोसा जिले के आकरती जो है वो दनुस के आकार की है नेक्स्ट कुशन है रायस्तान के किस संबाग की आकरती जम्मू कस्मीर के समान है तो रायस्तान के अजमिर संबाग की जो आकरती है वो जम्मू कस्मीर के समान है अगला है राहिस्तान की किस जिले की आकरती तरभुजाकार है तो राहिस्तान की अजमेर जिले की आकरती जो है वो तरभुजाकार है अगला है राहिस्तान की किस जिले को जरोकों की नगरी कहा जाता है तो जैसल में राहिस्तान की जैसल में जिले को जरोकों की नगरी कहा जा हाडोती पठार की मिट्टी है मलग किस प्रकार की है तो इसका आंसर है मध्यमकाली तो हाडोती पठार की मिट्टी जो है मध्यमकाली है नेक्स्ट राहिस्तान का वैलोर की नाम से प्रसिद्ध है तो इसका आंसर है बैसरोडगर तो राहिस्तान के वैलोर की नाम से बैसरोडगर्ट प्रसिद्ध है नेक्स्ट राज्जी की राजदानी क्या है तो ये तो सब कोई पता है राजदानी जैपुर है राज़्तान में लोगसबा सीटे कितनी है तो राज़्तान में 25 लोगसबा सीटे हैं नेक्स्ट राज़्तान का हरदवार कहलाता है उसका आंसर है मात्रकुंडिया रास्मी चित राहस्तान हाई कोट जो है वह जोदपर में सहता है लेकिन इसकी पीठ और शैर्पर जोदपर मेंpop निंटीन फोटी सेवन नम्स किसी नाम से नव कोटा और एड़ुकस्ठी की नाम से भी फिमस है ठीक है सबसे बड़ा हवे कोटा राहिस्तान का नेक्ट राहिस्तान को का कौन सा जला ओदोगों का नगर कहा जाता है तो अगे ओदोगी क्या ओदोग सेम ठीक है कोटा है राहिस्तान ब्रजबासा अकादमी कहां इस्तित है इसका अंसर जैपूर कि राह नेक्स्ट कुश्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् गोडावड को राज जी पच्छी का दर्चा कम मिलाता तो गोडावड जो है उसको 21 में 1981 को राज जी पच्छी का दर्चा मिलाता राइस्तान के राज जी पच्छी गोडावड का बैग्यानिक नाम क्या है तो राइस्तान के राज जी पच्छी जो गोडावड है उसका बैग क्या-क्या है? तो गोडावड जो है उसके इस्तानी बासा में सोहंचेड़ी बोला जाता है सरमीला भी बोला जाता है ठीक है? अलग अलग लगी इसके इस्तानी नाम है अगला कुष्चिन है महाराजा School of Arts and Crafts कहां इस्तेता है? तो महाराजा School of बिदान सभा की कुल कितनी सीटे है तो राहिस्तान बिदान सभा की 200 सीटे है मुश्लिए ये सब को पता रहता आजकर नेक्स्ट कोशन राहिस्तान का राज्जी कभी कौन है तो इसका अंसर है सूरिमल मिश्रन राहिस्तान का राज्जी कमी है सूरिमल मिशन, ठीक हes? खीजडी का बानसपतिक नाम क्या है ? खीजडी का बानसपतिक नाम है Proceptive Sinneria ठीक है? खीजडी का बानसपतिक नाम क्या है? Proceptive Sinneria Next question खीजडी के सरवादिक 브च किस जिले में मिलते हैं ? तो खीजडी के जो सरवादिक ब्रच है तो राहिस्तान में ऑपरेशन खेजडा नाम का व्यान जो है वो सन 1991 में चलाय गया, ठीक है 1991 ऑपरेशन खेजडा, नेक्स्ट है माडिक किलाल वर्मा जंजाती विकास सोध संस्तान कहां इस्तेता है तो यह है उधैपुर में इस्तेता है तो यहां बहुत ज़्यादा जड़ी बुटी जंगल जाड़ी है इस तरीके से भी अपन थोड़ा सा आइडिया लगा सकते है नेक्स्ट कुश्ट है राइस्तान का बर्तमान स्वरूप का वस्तित में आया तो बर्तमान स्वरूप जो है वो राइस्तान का वो एक नवर में 1956 को आया ओकी नेक्स्ट है राइस्तान का राज्य खेल कौन सा है तो इसका आंसर है बास्केट वाल राइस्तान का राज्य खेल कौन सा है तो राहिस्तान का राजीगी जो है वो केसर्य वालाँ What a favorite मलब क्या खतरनाक song है बाई। है ना केसरी वालाँ अच्छाए गाना सुनना कभी मौका अम लीए ठीक है। नेक्स्ट कुछन है रायस्तान का सास्थ्री निडाथत्य कौन सा है तो राहिस्तान का सास्तरी निरत्ति जो है वो है कत्थक उट को राजी पसू का दर्जा कम मिला ये पसुदंस रेडी में एक्चली अपना जो जनरल राजी पसू है वो है चिंकारा लेकिन पसुदंस रेडी में राज्य पसु जो है वो उट है इसको दरजाज जो है वो 19 सितमर 2014 को मिला था राज्य बादियंत्र कौन सा है तो ये अलगोजा बड़ा अच्छा नाम है इसका अलगोजा राज्य बादियंत्र है ये अलगोजा सी लंका के छेत्रफल से कितना गुना है तो पांच गुना है सी लंका जो है राजिस्तान में पांच आ जाएंगे इतना बड़ा छेत्रफल है राजिस्तान का ठीक है तो सी लंका के छेत्रफल से पांच गुना नेक्स्ट कोश्चन है बागानों की भूमी के नाम से किस जिले को जाना जाता है तो इसका आंसर है स्री गंगानेगा बागानों की भूमी के नाम से जाना जाता है क्योंकि इस अन्नागार के नाम से भी जाना जाता है फलों की नगरी के नाम से भी जाना जाता है बागान बगर आया राष्तान राज्य परिटन निदेशाले जो है जैपुर में next question is तो राष्ट्री राष्ट्री सर्सおお अन संदान केंदर जो है वो सेवर भरत्पर में इस्ते है क्यूंकि भरत्पर में सबसे ज़ादा सर्सों होती है next question है मरुस्तल व्रच्छा रोपन एबं अनुसंदान केंदर कहां इस्तित है तो मरुस्तल व्रच्छा रोपन एबं अनुसंदान केंदर जो है वो जैपुर में इस्तित है केंद्रिय उट प्रजनान केंदर कहां इस्तित है तो इसका आंसर है जोहड बीड बीका नेर केंद्रिय उंट प्रजनन केंद्र जो है वो जोहड भीड भी का नेर में इस्तेत है नेक्स्ट कोशन राहिस्तान में सरबादिक चिंकारे किस जिले में देखे जाते हैं तो सरबादिक चिंकारे जो है वो जोदपुर जिले में देखे जाते है अगला है सबस्यादा खेज़ीडी की जो खेदी वो नावार में अगला है चिंकारा किस जिले का सुबंकर है तो चिंकारा जो है वो स्री गंगानगर जिले का सुबंकर है next question है राहिस्तान की लोडी कासी के नाम से प्रसिद है अगला राहिस्तान की रादानगरी के नाम से प्रसिद्ध है प्रतापगड नेक्स कोशन है कांठल के नाम से किस जिले को जाना जाता है तो इसका अंसर है कांठल के नाम से जो है वो प्रतापगड को जाना जाता है तो प्रतापगड को रादानगरी के नाम से भी कांठल के न नेक्स्ट कुष्टन राज्य पच्ची जो है वो गोडाबड नेक्स्ट केंद्रिय मरू छेत्र अनुसंदान संसतान संसतान कहां इस्तित है तो केंद्रिय मरुचेतर अनुसंदान संस्तान जो है वो जोदपुर में इस देता है मरुचेतर अनुसंदान संस्तान ठीक है सेंटरल का यह नेक्स्ट है उंट के गले का आवुशन क्या कहलाता है तो उंट के गले के आवुशन को गोरबंद का जाता है गूरवन, नेक्स्ट है, राहिस्तान में 24 नई जिले प्रस्तावित किस कमेटी ने किये, तो राहिस्तान में 24 नई जिले जो है, वो GS संदू कमेटी ने प्रस्तावित किये थे, GS संदू कमेटी, नेक्स्ट है, राहिस्तान का मद्यवर्ती संभाग कौन सा है, तो इसका आंसर ह अजमीर, राहिस्तान का मद्धिवर्थी संभाग अजमीर है, ठीक है, नेक्स है, राहिस्तान का मद्धिवर्थी जिला कौन सा है, तो राहिस्तान का मद्धिवर्थी जिला जो है वो नागोर है, नेक्स है, राहिस्तान का राजिक क्रशी विपड़न बोड का मुख्याल है, जैपुर में स्थेत है, नेक्स्ट है, उंट का बेग्यानिक नाम क्या है, तो इसका एक कैमली, ठीक है, उंट का बेग्यानिक नाम क्या है, कैमली, नेक्स्ट है, राज्य में सरबादिक उंट किस जिले में है, तो इसका आंसर है जैसल में, राज्य में सरबादिक उंट जो है तो यह 1952 में हो थे ठीक है राइस्तान में प्रतम आमचुनाब जो है वो 1952 में हो थे नेक्स्ट है राइस्तान की अब्रग नगरी के नाम से प्रसिद जला कौन सा है तो राइस्तान की अब्रग नगरी के नाम से बीलवाडा जला प्रसिद है नेक्स्ट है राहिस्तान का आधुनिक मैंचेस्टर कहलाता है तो इसका अंसर है विवाडी जो अलवर में है तो राहिस्तान का आधुनिक मांचेस्टर कहलाता है विवाडी नेक्स्ट है राहिस्तान का कानपुर कहलाता है इसका अंसर है कोटा राहस्तान के कानपुर क्या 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 कौन सा कहलाता है ये कोटा कहलाता है नेक्स्ट है राहस्तान की सेच्रिक नगरी के नाम से ये भी अगैन कोटा educational city ठीक है नेक्स्ट है ग्रेनाड नगरी के नाम से किस जले को जाना जाता है तो ग्रिनेट नगरी के नाम से जालोर जले को जाना जाता है नेक्ष्ट कुश्चन है गुरु नानक संस्तान कहां इस्तित है तो इसका अंस्तार है जैपुर गुरु नानक संस्तान जो है वो जैपुर में इस्तित है नेक्स्ट कुश्चन है रूपायन संस्तान कहां इस्तित है तो रूपायन संस्तान जो है वो बोरुंदा जोदपुर में इस्तित है नेक्स्ट है कला संस्तान जो है वो जैपुर में इस्तित है नेक्स्ट है संगीत भारती संस्तान कहां इस्तित है संगीत भारती संस्तान जो ह ठीक है तो राहस्तान का मैंचेस्टर के नाम से जो है वो भीलवाड़ा जला जाना जाता है ठीक है मौडर्न मैंचेस्टर विवाड़ी हो गया और ये मैंचेस्टर के नाम से भीलवाड़ा नेक्स्ट है राहिस्तान का तालावबा बांदों का जला कौन सा है तो ये अगेन भीलवाड़ा ये तालावबा बांदों का जला है ये भीलवाड़ा नेक्स्ट है राहिस्तान की किस जले को सुवणडगिरी कहते है ठीक है तो सुवणडगिरी जो हो जालोर को का जारता है औ साचो और जालोर को राइस्तान का पंजाब कहा जाता है साचो और जालोर को नेक्ष्ट है राइस्तान राज्य बिद्दुत मंडल संस्तान कहां इस्तित है तो राइस्तान राज्य बिद्दुत मंडल संस्तान जो है वो जैपूर में इस्तित है नेक्स्ट है राज्य बीज निगम संस्तान का इस्तित है तो भी अगें जैपुर में इस्तित है राज्य बीज निगम संस्तान जैपुर नेक्स्टे कोशिन सरवादिक साचाड़ता वाला संभाग कौं सा है तो again इसका answer जैपूर सरवादिक साचाड़ता वाला संभाग है जैपूर नेक्स्ट भारतिया मूर्तिकला का विशुकोष के नाम से प्रसिद्ध है तो ये है बिजैस्तम चित्टॉडगर ठीक है भार्दे मूर्ति का लागा विस्वकोश के नाम से फीमस है विजैस्तम चित्तोरगड next question है हिंदू देवी देवताओं का अजायव गर के नाम से प्रसिद्ध है तो हिंदू देवी देवताओं के अजायव गर के नाम से विजैस्तम ही फीमस है नेक्स्ट है राइस्थान की अडुनगरी के नाम से प्रशत्य जिला कौन सा है तो राइस्थान की अडुनगरी के नाम से रावदवाटा District quota में आता है City ठीक है रावदवाटा एक तैसील टाइप का है जिला कोटा हो गया रावदवाटा कोटा Next question है जैपुर कत्तक के इंदर कहां इस्तित है यह तो इसके नाम से फिमसे जैपुर कत्तक के इंदर जैपुर में इस्तित है नेक्स्ट कुशन राहिस्तान का सबसे कम साथचरता वाला संभाग कौन सा है तो यह जोधपुर सबसे कम साथचरता है जोधपुर में नेक्ट रायस्तान का सरबातिक जंसन के अप्रद्धी वाला संभाग कौन सा है तो जोधपुर सरबातिक जंसन के अप्रद्धी वाला संभाग है यह जोधपुर नेक्ट कुशन है रायस्तान की देवनगरी के नाम से किस जिले को जाना जाता है नेक्स्ट कुश्चन है भीलो की नगरी के नाम से कौन से जिले को जाना जाता है तो इसका आंसर है उदैपुर भीलो की नगरी के नाम से उदैपुर को जाना जाता है अगला question है fountain वा mountain के नाम से कौन सा सहर प्रसिद्ध है तो again fountain वा mountain के नाम से उदायपुरी प्रसिद्ध है ठीक है 100 question अपने इसमें कर लिए next 100 question अपन अगली source में अगली वीडियो में करेंगे जिसे कि आप भी वीडियो देखते देखते वोर ना हो और को issue ना रहे ठीक है आराम से वीडियो देखिए आप इन 100 questions में देखके हमें comment section में बताए कि आपको कितनी सारी questions के answer आते थे आगी के चर्चापन जो है वो अगली वीडियो में करेंगे thank you